Europe, भारत और China दोनों के ऊपर प्रतिबंध लगाने जा रहा है, ऐसी रिपोर्ट आ रही है। और ये प्रतिबंध दोनों के ऊपर क्यों लगने जा रहे हैं? रूस की वजह से लगने जा रहे हैं या किसकी वजह से, जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं, इस मैप में एक देश देख रहे हैं, वो देश है लीबिया। लीबिया से अगर याद ना आ रहा हो तो आपको बता दूं, गद्दाफी का लीबिया, तब तो याद आ रहा होगा। इस देश में भारत अब एक बड़ा खेल करने जा रहा है और ये खेल तेल का है, सुनकर आपको आश्चर्य होगा। भारत और लीबिया दोनों कौन सा नया प्लान कर रहे हैं? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। जो लोग नहीं जानते हैं उन्हें बता दूं, तेरह साल बाद भारत एक बड़ा कारनामा फिर से करने जा रहा है और वो लीबिया में। लीबिया और भारत के बीच सबसे पहले द्विपक्षीय संबंध शुरू हुए उन्नीस सौ उनहत्तर में और उसके बाद भारतीय प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी लीबिया जाती हैं उन्नीस सौ चौरासी में। आपको बता दें, लीबियन गवर्नमेंट मुअम्मर गद्दाफी उस समय नॉन अलाइंड मूवमेंट के सदस्य थे। गद्दाफी खुद भी जवाहरलाल नेहरू के लिए एक अच्छा रेस्पेक्ट रखते थे और गद्दाफी हमेशा से भारत की पॉलिसी, भारत के औद्योगिक डेवलपमेंट का समर्थन करते थे। वैसे तो भारत लीबिया को इंटरनेशनल लेवल पर भी सपोर्ट करता था और लीबिया भी भारत के परमानेंट सीट यूएनएससी में इसके लिए भारत का साथ देता आया था। पर आपको बता दें, गद्दाफी के रिजीम में भारत और लीबिया के बीच में लोगों का आना जाना बहुत ज्यादा हुआ, हाई लेवल भी खूब हुई। लेकिन जब लीबिया के अंदर गृह युद्ध शुरू हो गया तब यूएनएससी में प्रस्ताव लाया गया था, क्योंकि नाटो ने लीबिया के ऊपर एक्शन ले लिया था और 1970-1973 के यूएनएससी में इस आए हुए प्रस्ताव पर भारत ने वोट नहीं दिया था। नाम भारत ने नहीं लिया था, लेकिन नाटो के मिलिट्री इंटरवेंशन को लीबिया में भारत के द्वारा क्रिटिसाइज किया गया था। फिर गद्दाफी मारे गए। हालांकि भारत ने इस मामले में फिर चुप्पी साध ली और भारत ने इस मामले में ज्यादा एंट्री नहीं की। अब भारत और लीबिया के बीच एक समय बहुत अच्छा तेल का व्यापार चलता था और ये व्यापार लगभग 2011 तक चला और 2011 के बाद भारत ने लीबिया से तेल खरीदना बंद कर दिया। बंद करने के पीछे कारण क्या था? कारण ये था कि उनके यहाँ सिविल वॉर शुरू हो गया, राजनीति में कोई परमानेंट मेंबर नहीं था जिसके साथ आप डील करो तो आपको तय रहे कि हाँ आपको तेल मिल जाएंगे, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। पर अब कहा जा रहा है कि भारत एक बार फिर से लीबिया में ड्रिलिंग के कार्य को बढ़ावा देगा और जैसे ही ये खबर आई है वैसे ही मार्केट में जो शेयर है वो शेयर बारह दशमलव चार प्रतिशत तक बढ़ चुका है। आपको बता दें, माना जा रहा है कि धीरे-धीरे अब यहाँ पर स्थिरता आ रही है पहले के मुकाबले में। इसमें ऑयल India और नेचुरल गैस कॉरपोरेशन यानी कि ओएनजीसी दोनों ही ये कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पर काम को बढ़ाया जा सके ताकि यहाँ से ड्रिलिंग करके तेल और गैस निकाला जा सके। खैर, भारत तेल और गैस के लिए वेनेजुएला के ऊपर भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि वेनेजुएला से भी बातचीत कर रहा है और वेनेजुएला से भी जल्द ही तेल आना शुरू हो जाएगा। वेनेजुएला से 600 मिलियन डॉलर का जो बकाया था, उस बकाया को लेकर भी कहा जा रहा है कि बकाया पैसों की जगह भारत तेल लेगा और इसके लिए वेनेजुएला तैयार भी हो गया है। वैसे आपको बता दें, पहले भी भारत वेनेजुएला से तेल खरीदा करता था, पर फिर वेनेजुएला के ऊपर प्रतिबंधों की भरमार होने लगी और जैसे जैसे प्रतिबंधों की भरमार होने लगी वैसे वैसे वेनेजुएला से भारत की दूरियां भी बढ़ती चली गईं। पर अब भारत ने कहा है यहाँ पर चूंकि प्रतिबंध अब हट चुके हैं, ऐसे में भारत यहाँ से और भी ज़्यादा तेल खरीद सकता है। खैर, जहां एक तरफ ये सारी चीजें हो रही हैं तो वहीं दूसरी तरफ भारत का तीसरा सबसे बड़ा तेल आयातक और उपभोक्ता देश है। इसने अपने ऊर्जा परिदृश्य को नया रूप देने के लिए रणनीतिक यात्रा शुरू कर दी है। विदेशी तेल पर बहुत अधिक निर्भर राष्ट्र के रूप में जो अपनी जरूरतों का 80% से अधिक तेल आयात करता है, भारत का लक्ष्य अपने कच्चे तेल के आयात बिल को कम करना है, अपनी रिफाइनिंग क्षमता को बढ़ाना है। वेनेजुएला वैश्विक तेल उद्योग में एक ऐतिहासिक खिलाड़ी है और 1914 से तेल का उत्पादन कर रहा है। साल 2016 तक करीब दो खरब से ज्यादा बैरल के तेल भंडार के साथ वेनेजुएला तेल भंडार की दुनिया में अग्रणी धारकों में से एक है, जो दुनिया के कुल तेल भंडार का 18.2 प्रतिशत है। भारत अपने तेल स्रोतों में विविधता लाने और अपनी शोधन क्षमताओं को मजबूत करने के अवसरों को तलाश रहा है और ऐसे में भारत के लिए एनर्जी नीड भी बहुत जरूरी हो जाती है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ यूरोपीय यूनियन भारत और China के ऊपर प्रतिबंध लगा सकता है। और ये प्रतिबंध क्यों लगाया जा सकता है, जो रिपोर्ट आ रही है, मिंट की रिपोर्ट देख सकते हैं आप। कहा जा रहा है कि करीब 24 कंपनियां हैं जिन कंपनियों के ऊपर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं और इन कंपनियों में से एक कंपनी भारत की है, तीन कंपनी China की है, जिनके ऊपर ये आरोप कथित तौर पर लग रहा है कि रूस के युद्ध में, यूक्रेन वॉर में इन कंपनियों की वजह से मदद मिली है, या तो टेक्नोलॉजी या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रांसफर की वजह से। अब इस डॉक्यूमेंट में ये कहा जा रहा है कि रूसी डिफेंस सिस्टम को एडवांस करने में China की तीन कंपनी, भारत की एक कंपनी ने यहाँ पर मदद की है। फिलहाल के लिए ये एक ड्राफ्ट है, पर कहा जा रहा है सिर्फ यही नहीं, हांगकांग, सर्बिया, तुर्की, इन सब के ऊपर एक्शन हो सकता है। अब इस प्रतिबंध से क्या होगा? तो इस प्रतिबंध पे ये होगा कि इन कंपनियों के साथ कहा जाएगा कि कोई तीसरी कंपनी हमारी यूरोपीय कंपनी काम न करे, इनके सामान न खरीदे, इनसे दूर रहे। वैसे आपको बता दें, अभी China और यूरोपीय यूनियन के बीच कार को लेकर पहले से ही विवाद चल रहा है। इस विवाद के बीच में ये सारी नई चीजें जुड़ने का मतलब है विवाद और भी ज्यादा आगे बढ़ जाना। हाल ही में रूसी राजदूत भारत में जो है अलीपोव, उन्होंने इस बात को कहा था कि अमेरिका डराना चाहता है, भारत और रूस के रिश्तों को तोड़ना चाहता है, क्योंकि भारत और रूस के रिश्ते बहुत अच्छे चल रहे हैं और ये कहीं ना कहीं पश्चिमी दुनिया प्रतिबंधों की धमकी देकर ऐसा करना चाह रहे हैं। अब आने वाले समय में पता चलेगा, अभी तो ये रिपोर्ट है कि कौन सी कंपनी है जिसको लेकर इस तरीके के लिस्ट बनाए जा रहे हैं और किन-किन कंपनियों पर एक्शन होगा। वैसे तो कहा जा रहा है कि इसमें श्रीलंका की भी कंपनी है, थाईलैंड की भी कंपनी है। अब देखने वाली बात होगी कि इसमें भारत की कौन सी कंपनी है। इससे पहले भी यूरोपीय यूनियन ने 620 कंपनियों के ऊपर प्रतिबंध लगाया था, लेकिन उनमें से ज़्यादातर रूसी कंपनियां थे और बाहरी कंपनियां कम ही थी। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में, आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।